भक्त बदल जाता है लेकिन इतिहास कभी नहीं बदलता और आज उनी इतिहासों को लेकर हम आज आपको राजा पोरस के बंशिजों का असली इतिहास बताने जा रहे हैं तो भाईयों कटोच बंशिके 364 बे राजा हुए राजा हरी हर चंदर उनके दूसरे पुतर राजा परमान अंदर चंदर कटोच को ही सिकंदर ने पोरस कहा था ये आज भी कांगडा की रॉयल फैमली है जो उनका केला है उनके पास पूरी बंशाबली मजूद है और कांगडा रॉयल फैमली से आप सबी को हम बताना चाते हैं कि सिर्फ कांगडा में ही राज नहीं था कांगडा से आगे जाओगे पंजाब की दरफ उनना बढ़ता है उनना में जस्वान रियास्त जस्वार राजपुतों की थी उसके आगे दतरपूर जो होश्यार पू की रियास्त के रिजोरी में हैं इनके बड़े बाई परवर्तग चंदर का राज्य चंदर वागा और जमुना के मद्दे का शेतर था राइदानी थी जालंदर कांगडा तीसरा शोटा पुत्तर था उसका नाम था बीरे चंदर उसकी जो राइदानी थी वो सिंदू नदी और जेलम के मद्दे थी जिसकी राइदानी मुल्तान थी और मुल्तान को पाकिसान की अफिशल वैपसाइड में गटोप भी बोला गया है क्योंकि क्टोचों की बिरास थी तो ये जो बिरास्तें रही हैं पहले कोई इतने राजा नहीं होते थी जो बाद में राजा उगे अलगज जगा राज करने लगे पहले जो राज था जो कांगडा भी बीच में आता था कांगडा पनिजाम का राज हुआ करता था और ये जो मुलतान हा रहे हैं ये लगवग आठमी नौमी सदी में शगबाता गरके जलंदर भी बारमी तेरमी सदी में आ रहे हैं लेकिन जहंदर के पीशे आज भी उनका राज है वहां पर कटोचों की जो शाका डड़वाल हैं जस्वाल हैं गुलेरिये हैं यह आज भी बड़ी वादी में लाकों में बसे हुए हैं जो बैल्ट जो हिमाचल से शिरू होकर पंजाब तक ज लेकिन जे इतिहास जो हमने आपको बताया जे कांगड़ा की रॉयल फैमिली के पास आज भी माजूद है चाहते हैं कि हम आगे भी ऐसे सिर्फ अपनी कौम के लिवाज उठाते रहें जो कि मेरे लिए सबसे पहले अपनी कौम तो आप हमें नीचे दिये हुए जो क्या आप सबी इसको हमें जितनी स्पोर कर सकते हैं किसी से 20, 50, 100, 500 जितना भी आप से होता है और हम ऐसे ही शत्री तिहास पर वीडियो बनाते रहें आप इस के और कोड के स्क्रेंशाट ले सकते हैं सबी भाईयों को जाते हैं वजया माभूवाने और जया शातर